दुनिया कुरोना महमारी के भीशर संकट से गुज़र रही है इसी बीच प्रकरती में कई तरह के बदलाव देखने को मिल रहे हैं अमारिका में ऐसी ही एक गटना सामने आई है जिसकी चर्चाप पूरी दुनिया में हो रही है अमारिका के औरिगॉन में एक बिली ने दो चहरे वाली बिली को जनम दिया है बताय जा रहा है कि बिली की दो नाथ चार आखे और दो मू है अमारिका के औरिगॉन में एक परिवार को उस वक्त बड़ा आश्चर्य हुआ जब उन्होंने देखा कि उनकी पारिवारिक बिल्ली ने 6 बिल्ली के बच्चे को जनम दिया उनमें से एक बिल्ली का बच्चा दो चेहरे के साथ पैदा हुआ लोगों में इस बिल्ली के बच्चे को लेका बहुत ग्रेस है वही फैमली ने बिल्ली के बच्चे का नाब बिस्किर सेंग ग्रेवी रखा है इस प्रकाय की बिल्ली को जानुस कैट्स कह जाता है दुरला बिल्ली का जनम दो आखो दो नाख और दो मूँ के साथ हुआ था इसने अपनी खासियत के चलते दुनिया का ध्यान अपनी और रहों के साथ पाया, हम बहुत हैरान थे यह बहुत अजीब लग रहा था हमें वास्तप में अहसास नहीं हुआ तब तक इसके बारे में जादर नहीं सोचा था ये वास्तप में बहुत दुरलब था परिवार ने आगे कहा बिली एक मुझ से म्याम्याओ करने में समक्ष है और दूसरे का उपयोग भोजन करने के लिए करती है बीजे किंग ने अपने बच्चो दार प्रेवित किये जाने के बाद इस खास बिली की डिटेल्स और नाई शेयर की तब से बिसकेट और ग्रेवी सोशल मीडिया पर वार्र हो गए है दो छेहरों के साथ पैदा हुई बिल्यों को जानुस कैट्स के नाम से जाना जाता है जिनका नाम रॉमन गौड जानुस के नाम पर रखा गया था जिनके दो छेहरे थे अफसोस की बात यह है कि बिल्लिया आमतौर पर एक दिन से जादा नहीं टिकती है हालाकि इस तरह के दुरलब बिली के बच्चे लंबे समय तक जीवित नहीं रह पाते फ्राइंक और लुई नाम की दो मुवाली बिली 15 साल तक जीवित रही और 2006 में गिनेस वर्ल रिकॉर्ड में जगा भी बनाई कर दो हुआ प Epic कर दो हुआ झाल